जैसा आपको पता है कि आपका एग्जाम आ गया है SSC JE का, बहुत पास है ना, वन मंथ बचा हुआ है और बहुत सारे बच्चों का ना बहुत सारे कंफ्यूजन है कि अभी लास्ट के टाइम पे सर स्पीड से कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। पहली बात तो ये, स्पेशली मैं reasoning की बात कर रहा हूँ, बट ये आप सभी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों में अप्लाई कर सकते हो ये टेक्निक, और ये आपको बहुत फ़ायदा देगी लास्ट के टाइम में। सो, अगर आप भी ये वीडियो सर्च कर रहे थे और आप भी ये देखना चाहते थे तो ये वीडियो आप ही के लिए है। Welcome to the engineers Adda 247। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। पहले मैं बात कर लेता हूँ, जैसे आपको दिख भी रहा होगा कि SSC JE 2023 reasoning ऐसे करे सॉल्व इन सेकंड्स, मतलब क्वेश्चन जल्दी कैसे सॉल्व करें, ये बड़ी प्रॉब्लम आ रही है और ये आप मॉक टेस्ट में भी फेस कर रहे होंगे अभी, है ना। और जो मैं बताऊंगा अभी उसको अगर आप अप्लाई करते हो मॉक टेस्ट में तो वहां तो नंबर बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, और साथ में वही टेक्निक आप डायरेक्ट यूज कर सकते हो कहाँ पे, अपने एग्जाम्स में, क्योंकि एग्जाम भी बहुत पास आ गया है। करना कैसे मैं बता देता हूँ एक बार आपको। अगर आप ध्यान से देखोगे भाई कि SSC JE 2023 की अगर हम बात करें तो मुश्किल से आपके पास वन मंथ बचा हुआ है, है ना। और आपको 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं सीबीटी मोड में, 200 क्वेश्चंस, 120 आपको मिनट मिलने वाली है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ से अगर आपने जल्दी नहीं किए क्वेश्चन तो बनेगी नहीं। अगर एक क्वेश्चन की बात करें लगभग छब्बीस तीस सेकंड के आसपास आपको टाइम मिल रहा है, है ना। मतलब कुछ क्वेश्चंस आपको सेकंडों में उड़ाने पड़ेंगे, वो उड़ाओगे कैसे, वो करोगे कैसे, उसकी मैं बात बता देता हूँ। ये reasoning के लिए बता रहा हूँ मैं, बट ये सभी में आप फॉलो करोगे, ठीक है। अब reasoning में आपको पता है कि 50 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, सेम 50 क्वेश्चन आपको जीएस में देखने को मिलेंगे और 100 क्वेश्चन आपको टेक्निकल के देखने को मिलेंगे, ठीक है। 100 क्वेश्चन नॉन टेक, 100 क्वेश्चन टेक्निकल। अभी 50 क्वेश्चन को ध्यान से देखना आप कि कैसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे, है ना। यही चीज आप मॉक टेस्ट में रेप्लिकेट करके देखना, वहां पे आपके नंबर इंक्रीज हो जाएंगे एकदम से। तो फर्स्ट गो में, है ना, पहले गो में जब आप जाओगे अटेम्प्ट करोगे पेपर को, तो सबसे पहले वो देखना सबसे ईजी क्वेश्चंस कौन से हैं। ईजी क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस होंगे जो आपके एक लाइन के होंगे, दो लाइन के होंगे, और देखते ही आपको आइडिया लग जाएगा इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है। जैसे एनालॉगी के क्वेश्चंस हो गए, है ना, ब्लड रिलेशन के आसान आसान से क्वेश्चन हो गए, या फिर नंबर सीरीज का कोई आसान सा क्वेश्चन दिख गया, है ना, या फिगर वाले क्वेश्चन हो गए, वो देखते ही आपको पता चलेगा दस सेकंड का क्वेश्चन है, मैं कर दूंगा, क्योंकि मैंने मॉक टेस्ट में भी किया हुआ है, क्लासेस में भी मैंने किए हुए हैं। तो वो आप करोगे, ठीक है, सबसे फर्स्ट गो में जब आप पेपर को अटेम्प्ट करोगे, या फिर मॉक टेस्ट में भी सेम ही है बात। तो फर्स्ट क्वेश्चन में इजी क्वेश्चंस करने हैं जो कि एक एक दो दो लाइन के होते हैं सिर्फ, है ना। जितनी स्पीड से आप वो क्वेश्चंस करोगे उतना ही आपको टाइम मिलने वाला है मॉडरेट और डिफिकल्ट क्वेश्चंस में, ठीक है। अब जो टाइम बचने वाला है, अगर मैं आपको आइडियली बताऊं तो लगभग 30 से 35 मिनट आपको देने हैं 50 क्वेश्चंस में, है ना। अब बहुत सारे बच्चों के साथ एक दिक्कत आती है कि वो एक क्वेश्चन किया वो टाइम देखने लगते हैं, है ना, क्योंकि टाइम भी राइट में ही चलता रहता है। तो अगर आप ऐसा करोगे तो क्या होगा, उससे नुकसान उससे नुकसान हो जाएगा कि हर एक क्वेश्चन में जब आप टाइम देखते रहोगे तो वहां पे दिक्कत ये आएगी आप एक क्वेश्चन के लिए ज़्यादा टाइम दे दोगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। जब आपका रीजनिंग खत्म होगा, जिसमें कि आपने मान लो 40 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, पर आप जब टाइम देखोगे वहाँ पे 40, 42 मिनट, 43 मिनट, 45 मिनट तक आप दे चुके होंगे, जब आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, ठीक है ना। तो इसको करना कैसे कि जब जैसे ही ईजी क्वेश्चन दिखा, किया, आपको दिख गया ये तो मैंने किया हुआ है इस तरह का पहले तो, है ना, किया आगे बढ़े, किया आगे बढ़े, बस इतनी स्पीड से आपको मूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे ही आप ये इजी क्वेश्चन को टैकल करोगे जल्दी से जल्दी, कुछ क्वेश्चन आप बीच में छोड़ते भी जाओगे, तो जैसे आप छोड़ोगे वो क्वेश्चन होंगे मॉडरेट और डिफिकल्ट, ठीक है। मॉडरेट क्वेश्चन वो क्वेश्चन होंगे जिसको देख के आपको ये लगना चाहिए कि हाँ ये तो मैं करूंगा, बट मैं अभी नहीं करूंगा, थोड़ा टाइम के बाद करूंगा, मतलब ये हो जाएगा मेरे से, दिक्कत आने, आने वाली बात नहीं है। जैसे सिटिंग अरेंजमेंट की आपको बात बताऊं कि 2 मिनट लगती है सिटिंग अरेंजमेंट सोल्व करने में नॉर्मली, 2-3 मिनट जैसा भी आपकी स्पीड है। तो 2 मिनट में आप शुरुआत में तो नहीं देने वाले ना, क्योंकि 4-5 लाइन का क्वेश्चन होगा तो तुरंत एकदम स्किप करोगे, लेकिन आपको मार्क फॉर रिव्यू जरूर करना है वो, कि आपको ये पता चल जाए कि भाई इसको मैं करूंगा लेकिन थोड़ा लास्ट, लास्ट में करूंगा, एक बार गो थ्रू हो जाऊं 50 क्वेश्चन में। जैसे आप 50 क्वेश्चन में घूमोगे ना एक बार, तो 25 से 30 क्वेश्चन ऐसे ही अटेम्प्ट हो जाएंगे आपके, ईजी ईजी क्वेश्चन, है ना। जितनी स्पीड से आप वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे उतना ही आपको कॉन्फिडेंस मिल जाएगा। और फिर जो मॉडरेट क्वेश्चन आएंगे, जैसे सीटिंग अरेंजमेंट हुआ, पजल्स हुए, या बोल सकते हैं, अ, नंबर सीरीज के कुछ अच्छे क्वेश्चंस होंगे, है ना, मॉडरेट क्वेश्चन, या फिर हम बोल सकते हैं यहाँ पे ब्लड रिलेशन के कुछ अच्छे क्वेश्चन आपको दिख गए, वो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लोगे, ठीक है, सेकंड गो में मॉडरेट क्वेश्चन में। फिर जो टाइम आपका बच गया वो टाइम आप दोगे डिफिकल्ट क्वेश्चन में, या फिर नया क्वेश्चन कोई आ गया आपके सामने तो उन क्वेश्चन में टाइम दोगे, ठीक है। तो सेकंडों का गेम होने वाला है इजी क्वेश्चंस का, ये आपको सेकंडों में ही करने हैं। और इसका तरीका मैं बता दूं, ये तभी कर पाओगे आप जब आपने इनफ प्रैक्टिस की होगी मॉक टेस्ट में, क्लासेस में, पीडीएफ से, नोट से, टेस्ट सीरीज से, है ना, इधर उधर से, हर जगह से प्रैक्टिस, क्विजेस से। तो जब ये प्रैक्टिस की होगी तभी ये सेकंडों में होने वाले हैं, वरना दिक्कत आएगी। बट एक मेरी राय हमेशा मान के जाना, अगर आप जाओ तो जाते हो एग्जाम में देने, वो राय मेरे साथ लेके जाना अपने, मतलब जब भी एग्जाम दोगे तो वो राय <laughs> जो मैं दूंगा अब उसको आप अप्लाई भी करोगे मॉक टेस्ट में, तभी उसका दिखेगा आपको असर भी। वो राय है मेरी स्किप। इसका मतलब है कि आपको क्वेश्चन ना स्किप करते हुए आगे बढ़ना है। आता है क्वेश्चन करो, नहीं आता है स्किप करो, ईगो पे नहीं लेना कि नहीं नहीं मैं इसको करके ही मानूंगा अभी, है ना, मैंने ब्लड रिलेशन पढ़ रखा है यार, क्यों नहीं होगा, होकर मानेगा यार, है ना। तो इससे जब आप अंदर ले जाते हो कि नहीं नहीं ये तो करके मानूंगा मैं, तो वहाँ आप 2 मिनट 3 मिनट दे दोगे और वो क्वेश्चन बनेगा नहीं फिर, या बन भी गया तो कोई मतलब नहीं है तीन क्वेश्चन 3 मिनट सिर्फ एक क्वेश्चन पे देने का, क्योंकि सारे क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं, एक एक मार्क्स के, ठीक है। हालांकि जब इसको आप स्किप करके आगे बढ़ते हो, मान लो मॉडरेट में आ गया तो क्या पता जल्दी बाद में जल्दी हो जाता, टाइम प्रेशर की वजह से जल्दी नहीं हो रहा है, है ना। तो शुरुआत में क्योंकि प्रेशर भी आता है, धीरे धीरे अडेप्ट कर जाते हो आप, क्योंकि 120 मिनट आपको बैठना पूरा 2 घंटे वहाँ पे और दिमाग चलाते रहना है, तो जल्दी अगर आप करोगे तो ईजी क्वेश्चन को टैकल करोगे फटाफट, ठीक है। Then switch to the moderate, then switch to the difficult, है ना।
तो सेकंडों में अगर करना है, निंजा टेक्निक अगर सीखनी है तो ये निंजा टेक्निक होनी चाहिए स्किपिंग वाली, है ना। इसको अडेप्ट करो और इसको फॉलो कर लो। अभी एक महीना है, इसको फॉलो करके देखो मॉक टेस्ट में डेफिनेटली आपके नंबर बढ़ जाएंगे। और नंबर जैसे इंक्रीज होंगे आपको कॉन्फिडेंस आने लगेगा और वो कॉन्फिडेंस ही लेके आप एग्जाम में जाओगे, तभी आप फोड़ के आओगे एग्जाम। और मैं हमेशा कहता हूँ कि नॉन टेक जो है वो गेम चेंजर रोल प्ले करता है हमेशा। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, अब की बार भी होने वाला है, ये मैं पहले ही बता दूं आपको। तो अगर आपको फोड़ना है एग्जाम, अच्छा परफॉर्म करना है, तो हमेशा कोशिश करो कि नॉन टेक को मैं प्रायोरिटी दूं, क्योंकि 100 नंबर आ रहा है पूरा का पूरा, 50% वेटेज है, तो मैं इग्नोर क्यों कर रहा हूँ, मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा। ये आप क्वेश्चन अपने आप से पूछो, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। Bye bye, take care and have a nice day.